तो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास टेंथ के चैप्टर नंबर थ्री की एक्सरसाइज थ्री पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव पढ़ते हैं पहले हम। Half the perimeter of a rectangular garden whose length is four metre more than its width is thirty six metre. कोई रेक्टेंगुलर गार्डन है, कोई रेक्टेंगल शेप का एक बगीचा। तो एक बगीचा बना लेते हैं, जैसे ये बगीचा बना लिया, ठीक है। कैसी शेप का है ये? ये रेक्टेंगुलर शेप का हमारे पास एक बगीचा दे रखा है, रेक्टेंगुलर गार्डन, ठीक। उसके बाद इसने बताया कि अगर इसके पेरीमीटर का हाफ कर दिया जाए तो वो कितना बैठेगा, वो बैठेगा थर्टी सिक्स। और इसकी जो लेंथ है, इस रेक्टेंगुलर गार्डन की जो लेंथ है वो फोर मीटर मोर है विड्थ से, मीन्स चौड़ाई से चार मीटर ज्यादा है लेंथ। इस लाइन को ध्यान से समझ लेना, length is four metre more than its width. इसका मतलब क्या है, लंबाई ज्यादा है विड्थ से कितनी, फोर मीटर। और हाफ द पेरीमीटर, पेरीमीटर का अगर आधा करते हैं तो वो किसके इक्वल है, वो थर्टी सिक्स मीटर के इक्वल है। ये चीज हमसे बताइए। तो यहाँ से आपको क्या करना होगा, दो इक्वेशन बनानी पड़ेंगी, मीन्स लीनियर इक्वेशन का पेयर बनाना पड़ेगा, फिर उनको हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले आपको जो क्वेश्चन के अंदर पूछा जाता है, हमसे डायमेंशंस पूछिए। डायमेंशन मतलब इस रेक्टेंगुलर गार्डन की लंबाई कितनी है और चौड़ाई कितनी है। तो पहले हम उन दोनों को ही मान लेते हैं। Let the length of rectangular garden, पहले गार्डन की हम लेंथ मान लेते हैं कुछ, और वो हमने कितनी मान ली, मान लीजिए एल मीटर मान ली, ठीक है। और इसी तरीके से अब मानते हैं हम विड्थ, विड्थ मतलब चौड़ाई, width of the rectangular garden वो हमने कितनी मान ली, वो हमने मान ली बी, ठीक है, क्योंकि लेंथ एल मतलब लेंथ, बी मतलब ब्रेथ, जो इसकी चौड़ाई होती है। तो पहली कंडीशन के लिए तो इसने ये बताया था कि अगर हम पेरीमीटर का कर देते हैं हाफ तो वो थर्टी सिक्स होता है। तो हाफ करने के लिए आप क्या करते हो, हाफ करने के लिए किसी भी चीज को हम टू से डिवाइड कर देते हैं, टू से डिवाइड करते हैं तो वो आधा ही हो जाता है। तो पेरीमीटर का हाफ इसने बताया कितना है, थर्टी सिक्स। तो पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल आप पढ़ के आए होगे छोटी क्लासेस में, वो होता है two into L plus B और अपॉन में टू, जहां पर एल क्या है लेंथ, वो हमने मान लिया, और विड्थ क्या है बी, विड्थ मतलब चौड़ाई या breadth, equal to thirty six. इस टू से ये टू कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बनी equation, L plus B equal to thirty six. ये बन गई फर्स्ट इक्वेशन। अब देखो सेकंड इक्वेशन, उसको ध्यान से समझ लो। अब बनाते हैं यहाँ पर हम सेकंड केस। तो सेकंड केस के इसने अंदर कहा था कि लेंथ जो है वो चार मीटर ज्यादा है विड्थ से। तो एक तरफ मैं लिख देता हूँ लेंथ और एक तरफ क्या लिख देता हूँ ब्रेथ। अब लेंथ चार ज्यादा है लेकिन हम फोर प्लस किस में करेंगे, ब्रेथ में। जैसे मैंने आपको एक क्वेश्चन पीछे भी कराया था बॉय और गर्ल वाला, उसके अंदर भी हमने यही चीज करी थी कि अगर मान लीजिए लेंथ है फोर्टीन और ब्रेथ कितनी है? ब्रेथ है मान लो टेन। तो आपसे अगर ये पूछा जाए कि बताइए अब दोनों में से चार ज़्यादा कौन है तो लेंथ ज़्यादा है। क्वेश्चन में भी यही बताया था, लेंथ चार ज़्यादा है। तो अगर ये चार ज़्यादा है और मुझे बीच में लगाना है इक्वल टू, क्योंकि मैं क्या बना रहा हूँ, मैं इक्वेशन बना रहा हूँ, तो मेरे को दोनों को इक्वल करने के लिए मैं चार किसमें प्लस करूँ, मुझे ब्रेथ में चार प्लस करना पड़ेगा, क्योंकि लेंथ तो पहले से ही चार ज़्यादा है। क्वेश्चन में बता दिया उसने लेंथ जो है फोर मीटर ज़्यादा है, लेकिन मुझे ब्रेथ में फोर प्लस करके इन दोनों को इक्वल लेकर आना होगा। जैसे हमने यहाँ पर एक क्वेश्चन किया था, न, कौन सा ये किया था, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ही था। इसके अंदर हमें नंबर ऑफ गर्ल्स फोर ज़्यादा दे रखी थी, तो यहाँ पर हमने गर्ल्स में ना जोड़कर हमने किसमें जोड़ा था इसको, बॉयज में, बॉयज वाई माने थे और उसमें चार जोड़ा था। वहाँ पर भी मैंने यही चीज़ आपको समझाई थी, उस चीज़ को भी आप देख सकते हो। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, लेंथ और ब्रेथ को इक्वल करने के लिए हम ब्रेथ में कितना जोड़ देंगे या चौड़ाई में कितना जोड़ देंगे, फोर, क्योंकि लेंथ तो पहले से ही फोर मीटर मोर है, हमें ब्रेथ को उसके बराबर लेकर आना है। ठीक है, तो यहाँ से एक इक्वेशन बन जाएगी, इस बी को इधर ले आओ तो ये हो जाएगी L minus B equal to four. एक इक्वेशन हमारे पास ये बन गई। ठीक है, इसको हम मान लेते हैं इक्वेशन नंबर फर्स्ट और ये हो गई हमारे पास इक्वेशन नंबर सेकंड। अब इसके बाद ध्यान से सुनो, अगर क्वेश्चन आता है एग्जाम में आपके पास कि यही क्वेश्चन आपको दे दिया जाए, तो जब तक तो आप पूरी के पूरा चैप्टर कर चुके होगे तो आप उसके अंदर कोई सा भी मेथड लगा सकते हो। अभी मैं आपको एल्जेब्रिक मेथड्स पढ़ाऊंगा जिसमें हम एलिमिनेशन मेथड पढ़ेंगे, सब्सटीट्यूशन पढ़ेंगे, लेकिन अभी ये 3.1 में दे रखा है, अभी 3.2 में आएंगे एल्जेब्रिक मेथड तो। और यहाँ पर अभी हमने कौन सा मेथड सीखा है, बस अभी हमने सीखा है ग्राफिकल मेथड। तो आपको इसको किससे सॉल्व करना पड़ेगा, ग्राफिकल मेथड से ही सॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है, तो अब आपको दो इक्वेशन है, उसमें आप एल और बी की अलग अलग वैल्यूज को रखोगे और वहां से कोऑर्डिनेट्स लगाकर और फिर ग्राफ पर प्लॉट करोगे। अब ध्यान से देखो आगे, तो इन दोनों इक्वेशंस का हम क्या बनाते हैं यहाँ पर, इधर मैं पहले कोऑर्डिनेट्स बना लेता हूँ दो इक्वेशंस के। ठीक है, तो पहले लेते हैं हम, पहली वाली इक्वेशन है हमारे पास L plus B equal to thirty six, तो इस बी को इधर भेज देते हैं तो एल की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थर्टी सिक्स माइनस बी। अब देखो बी की जगह पर ऐसी वैल्यूज को पुट करना जो कि आप ग्राफ पर आसानी से प्लॉट कर सको। और ग्राफ जो है यहाँ पर अगर आप यहाँ पर वैल्यू रखते हो वन टू, तो वहां पर माइनस करके थर्टी फोर और थर्टी फाइव आएगा, जो कि ग्राफ पर बहुत बड़ी वैल्यूज हो जाएंगी। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, थोड़ी बड़ी बड़ी वैल्यूज रखते हैं और फिर हम ग्राफ के ऊपर भी बड़ी बड़ी वैल्यूज का गैप ले लेंगे। जैसे यहाँ पर मैं बी की जगह वैल्यू पुट करता हूँ, आ, मैंने पुट कर दिया मान लीजिए यहाँ पर सिक्सटीन पुट कर दिया, तो एल इक्वल टू कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स माइनस सिक्सटीन, तो थर्टी सिक्स में से सिक्सटीन गए तो कितना बचा, ट्वेंटी। हम वहाँ पर चार चार के गैप का एक ग्राफ बना लेंगे और हमारा वहाँ पर, अ, जो ग्राफ है वो इजीली प्लॉट हो जाएगा। और क्या पुट करता हूँ मैं, मान लीजिए बी की जगह पर मैंने और पुट कर लिया एट पुट कर लेता हूँ, चलो। तो हमारे पास एल की वैल्यू कितनी आ जाएगी? थर्टी सिक्स माइनस इस बी की जगह पर क्या रख दिया अब? एट। तो थर्टी सिक्स में से एट माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा? ट्वेंटी एट। तो देखो मैं यहाँ पर जितने भी नंबर ले रहा हूँ वो फोर के टेबल के ले रहा हूँ, क्योंकि मैं जो ग्राफ बनाऊँगा उसमें चार चार के गैप दूँगा। आप चाहो तो दो दो के गैप वाला बना लेना, उसके लिए ग्राफ थोड़ा बड़ा बनाना पड़ेगा। तो यहाँ से आप जैसे पहले एक्स और वाई वाले बनाते थे, इस बार कैसे बना दोगे? एल और बी वाले। यहाँ पर हम ले लेंगे एल और यहाँ पर क्या ले लेंगे? बी। तो जब आपने बी की वैल्यू, बी मतलब ब्रेथ, चौड़ाई, विड्थ, ठीक है, अगर आपने ब्रेथ ली है सिक्सटीन तो आपकी लेंथ कितनी आई है? लेंथ आई है ट्वेंटी। अगर आपने ब्रेथ ली है एट तो आपकी लेंथ कितनी आई है? ट्वेंटी एट, ठीक है। अब दूसरी वाली इक्वेशन लेते हैं, वो क्या है? L minus B equal to four. तो यहाँ से आप इस माइनस के बी को इधर भेज दो तो इधर आकर ये हो जाएगा प्लस का बी। बी की वैल्यूज को पुट करो, मान लो आपने बी की वैल्यू पुट करी फोर पुट कर दी, तो एल इक्वल टू कितना हो जाएगा? फोर प्लस बी की जगह पर फोर, तो एल इक्वल टू कितना आ गया? एट। उसके बाद एक वैल्यू और पुट कर लेते हैं, जैसे आपने बी की जगह पर पुट कर दिया इस बार एट, तो एल इक्वल टू कितना हो जाएगा? फोर प्लस बी की जगह पर क्या रख दिया? एट, तो एल इक्वल टू हो जाएगा फोर और एट ट्वेल्व। ठीक है, ये चीज़ समझ गए होगे। ये हो गई हमारी यहाँ तक इक्वेशंस, और ये हमारी एक पहली जो हमने वैल्यू निकाली है वो, और ये वाली हो गई जो दूसरी वैल्यू निकाली है वो। ठीक है, यहाँ पर मैंने पार्टीशन कर दिया। अब यहाँ से आप ब्लॉक बना लो, उस ब्लॉक के अंदर एल और बी की वैल्यू रख लो, यहाँ पर एल यहाँ पर बी। तो जब आपने बी मतलब रखा था फोर, तो एल कितना आया था? एट। जब आपने बी रखा था एट, तो एल कितना आया था? ट्वेल्व। यहाँ से आप चार कोऑर्डिनेट्स निकाल सकते हो, एक इस वाली लाइन के और एक इस वाली लाइन के। तो पहले मैं मान लेता हूँ इसका ए कोऑर्डिनेट हो गया ट्वेंटी कॉमा सिक्सटीन और बी नाम का कोऑर्डिनेट हो गया ट्वेंटी एट कॉमा एट। ऐसे यहाँ पर एक सी कोऑर्डिनेट हो गया एट कॉमा फोर और एक हो गया हमारे पास D coordinate twelve comma eight. ठीक है, जैसे पहले एक्स और वाई होते थे ना, उस एक्स और वाई की जगह पर अब एल और बी ले लिए। तो जो हम ग्राफ बनाएँगे, जिस ग्राफ में जहाँ पर एक्स एक्सिस होता था वहाँ पर हमें लेंथ की वैल्यू मिलेगी, जहाँ पर वाई एक्सिस होता है वहाँ पर ब्रेथ की वैल्यू मिलेगी। ग्राफ देखो, चलो अब। ठीक है, ये हमने ग्राफ बना लिया। तो जैसे पहले हम इस वाले एक्सिस को लेते थे एक्स वाला, इस बार हम क्या मानेंगे इसे एल, मीन्स इसके ऊपर हमारी लेंथ की वैल्यू रखेंगे, और ये जो खड़ा हुआ है इसके ऊपर हम क्या मानेंगे ब्रेथ। ठीक है, जो हमने चौड़ाई मानी है। तो इसमें आप बीच में तो यहाँ पर क्या मानते हो ओरिजिन पर जीरो, यहाँ मैं फोर फोर के गैप ले रहा हूँ, तो four four eight four twelve four sixteen four twenty, फिर ट्वेंटी फोर, फिर ट्वेंटी एट और फिर थर्टी टू। ऐसे इधर की तरफ ले लेते हैं, इधर की तरफ four eight twelve sixteen twenty फिर ट्वेंटी फोर और फिर ट्वेंटी एट और फिर उसके बाद थर्टी टू। मेरे जितने भी यहाँ पर कोऑर्डिनेट्स हैं वो सब प्लस के ही हैं, तो माइनस का मैं बना नहीं रहा, बस प्लस के से ही हमारा काम चल जाएगा, क्योंकि वैसे भी लेंथ और ब्रेथ जो है वो माइनस में तो हो नहीं सकती, प्लस में ही होंगी। तो पहला कोऑर्डिनेट देखते हैं, पहला है हमारे पास ट्वेंटी कॉमा सिक्सटीन, मतलब ये वाला तो हमें देखना है एल वाले पर, ये देखना है बी पर, लेंथ ये वाले है और ब्रेथ पर ये वाला है, तो एल पर ट्वेंटी ये रहा और बी पर हमें देखना है सिक्सटीन, बी पर सिक्सटीन ये रहा, तो दोनों से होती हुई जो लाइन है वो आप आगे लेकर जाओगे और वो लाइन जहां पर भी मीट करेगी वहीं पर ही आपका क्या मिल जाएगा, आपको पहला पॉइंट ए पॉइंट। तो यहाँ इस पॉइंट पर आप लिख दोगे इसके कोऑर्डिनेट्स ए पॉइंट, जिसके कोऑर्डिनेट क्या है ट्वेंटी कॉमा सिक्सटीन, ठीक है। अब देखो बी वाला, तो बी वाला है twenty eight comma eight, means X पर या फिर एल वाले पर ट्वेंटी एट और बी वाले पर एट, तो ट्वेंटी एट ये रहा और एट ये रहा, तो एट से लेकर जाओ और ट्वेंटी एट से लेकर जाओ, तो यहाँ पर कौन सा पॉइंट हो जाएगा, ये ये हो गया बी पॉइंट, और इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे ट्वेंटी एट कॉमा एट, और इन दोनों से होती हुई क्या बना दोगे अब आप, एक लाइन ड्रॉ कर दोगे, ठीक है। ये लाइन हम ड्रॉ कर देते हैं, ये हमने लाइन ड्रॉ कर दी, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, दूसरी लाइन क्या है हमारी, दूसरी है eight comma four, means L पर हमें एट देखना है और वाई पर या फिर इस बी वाले पर फोर, तो एट ये रहा और फोर ये रहा, तो एट से और फोर से होती हुई जो लाइन है वो यहाँ पर मिल रही है, तो इसका मतलब यहाँ पर आपका कौन सा कोऑर्डिनेट हो जाएगा, ये सी, और इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हैं eight comma four, C point के coordinate eight comma four. D क्या है ट्वेल्व कॉमा एट, तो ये ट्वेल्व है यहाँ पर और एट है यहाँ पर, तो आपको ट्वेल्व से और एट से जो लाइन जा रही है वो कहाँ पर मीट कर रही है, इस पॉइंट पर, ट्वेल्व से और एट से, तो ये वाला पॉइंट हो गया कौन सा, ये हो गया डी पॉइंट, और इस डी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या हैं ट्वेल्व कॉमा एट। तो आपको सी पॉइंट और डी पॉइंट को ज्वाइन करती हुई एक लाइन बनानी है, और ये दोनों लाइन आपस में जहां भी कट करेंगी वो इंटरसेक्टिंग पॉइंट ही हमें क्या बता देगा, हमारा सॉल्यूशन, ठीक है। ये हमारी क्या बन गई, दूसरी लाइन बन गई। तो ये पहली वाली जो लाइन थी, ये पहली वाली लाइन की इक्वेशन क्या थी, L plus B equal to thirty six. तो यहाँ पर आप लिख दो इस वाली लाइन की equation L plus B equal to thirty six, और इस वाली लाइन की इक्वेशन क्या है, L minus B equal to four. तो यहाँ पर आ गई आपकी L minus B equal to four. अब यहाँ से आप इंटरसेक्टिंग पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकाल लो, तो यहाँ पर आप लिखोगे coordinates of intersecting पॉइंट क्या है? इंटरसेक्ट कहाँ कर रहा है? इस वाले पॉइंट पर। तो यहाँ इस वाले पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या है? ट्वेंटी कॉमा सिक्सटीन। तो इसका मतलब जो हमारी एल है वो कितनी हो जाएगी? एल हो जाएगी ट्वेंटी और बी कितनी हो जाएगी? सिक्सटीन। तो मतलब ये जो हमने लेंथ और ब्रेथ मानी थी वो कितनी आ गई? लेंथ और विड्थ कह सकते हो, विड्थ को ब्रेथ भी कहते हैं। तो हमारे पास लेंथ आ गई हमारी ट्वेंटी और ब्रेथ कितनी आ गई? सिक्सटीन। तो यहाँ पर लिख दोगे therefore length of garden equal to twenty metre. ये चीज़ जरूर लिख कर आओगे, आधा नंबर वरना इस पर कट जाता है। और विड्थ ऑफ गार्डन वो कितनी है? वो है हमारे पास सिक्सटीन मीटर। और अगर आपको अपना आंसर चेक करना हो, आंसर मिलाना हो, तो आप ऐसे भी देख सकते हो कि देखो अगर आप two into L plus B करते, two into L plus B, तो आपके पास एल कितनी आई है अभी? ट्वेंटी, और बी कितनी आई है? सिक्सटीन। तो ये कितना हो जाता? थर्टी सिक्स टू जा सेवेंटी टू। इसने कहा था पेरीमीटर का आधा करोगे तो वो कितना बैठेगा? पेरीमीटर का आधा क्या बैठेगा? थर्टी सिक्स। तो सेवेंटी टू का आधा कितना होता है? सेवेंटी टू का आधा थर्टी सिक्स ही तो होता है। दूसरा इसने ये बताया था कि लेंथ जो है वो विड्थ से चार ज़्यादा है, मिला लो। लेंथ जो है वो विड्थ से चार ज़्यादा बैठ रही है या नहीं? भाई लेंथ कितनी है? ट्वेंटी, विड्थ कितनी है? सिक्सटीन, तो इससे चार ज़्यादा ही तो है ये। तो यही क्वेश्चन को आप इस तरीके से चेक भी कर सकते हो कि अपना आंसर जो है वो सही है या गलत है। तो इस तरीके से हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव हो गया। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिलते हैं, वहां पर करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स। अगर इस क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो कमेंट कर देना और पूछ लेना।